नमस्कार दोस्तों, ASV Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, हाल ही में भारत और france के बीच एक ऐसी डील होने वाली है जिसे देखकर russia काफी ज्यादा परेशान हो गया है और russia की तरफ से भारत को ये कहा गया है कि भारत france के साथ अपनी डील तोड़ ले और बदले में वही सेम चीज russia भारत को और भी सस्ते रेट पर देने के लिए तैयार है। अब russia ने भारत को किस डील का ऑफर दिया है उसे जानने से पहले प्लीज इस वीडियो को लाइक कर लीजिए ताकि हमें आपके लिए और भी ऐसी ही वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि इस 26 जनवरी के मौके पर france के president Emmanuel Macron chief guest के तौर पर भारत आने वाले हैं और इस दौरान दोनों देश मिलकर काफी सारी ऑफिशियल डील भी साइन करने वाले हैं, जिसमें भारत france के साथ मिलकर 26 राफेल एम फाइटर जेट की डील भी साइन करेगा। अब क्योंकि जब भी दो देशों के बीच कोई भी डिफेंस डील साइन होती है तो उस डील में काफी बड़ा मुनाफा छिपा हुआ होता है और वो मुनाफा कोई छोटा मोटा मुनाफा नहीं होता, बल्कि ये मुनाफा कई मिलियंस में होता है। क्योंकि किसी भी डिफेंस हार्डवेयर की डील बेशक एक बार होती हो, लेकिन उस हथियार की पूरी लाइफ साइकिल के दौरान तक, जो कि अलग-अलग कैटेगरी के हथियारों के लिए 5 से लेकर 40 साल तक की होती है, उस ड्यूरेशन तक के लिए उस हथियार से जुड़े रिसोर्सेज भेजकर सप्लायर देश काफी मोटा मुनाफा कमाता है, कभी उसके रिपेयर और मेंटेनेंस कॉस्ट के नाम पर तो कभी स्पेयर पार्ट्स के नाम पर, और ये प्रोसेस उस हथियार की रिटायरमेंट तक चलता रहता है। उदाहरण के लिए हम france से खरीदे गए rafale fighter jet को ही ले लेते हैं। अब भारत ने france के साथ ये डील बेशक साल 2016 में की थी, लेकिन आज भी हमें राफेल के स्पेयर पार्ट्स, इसकी सर्विसिंग, मेंटेनेंस और इसमें लगने वाली मीटियोर मिसाइल भी france से ही खरीदनी पड़ती है। बस यही कारण है कि अब russia को इस बात का डर सता रहा है कि अगर भारत ने फिर से france के साथ राफेल की डील साइन कर ली तो एक बार फिर russia के हाथों से बिलियंस ऑफ डॉलर्स कमाने का मौका निकल जाएगा। और इसलिए अब russia की तरफ से इंटरनेशनल platform पर france के राफेल की आलोचना शुरू हो गई है, जिससे रिलेटेड आर्टिकल आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसमें russia का कहना है कि उसका Sukhoi S U thirty price quality के रेशियो के मामले में france के राफेल से बेहतर है और भारत को france के राफेल ना खरीदकर russia के SU-30 को ही खरीदना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि इस वक्त भारत का जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो है चाइना, और चाइना के पास इस वक्त टॉप फाइटर जेट की लिस्ट में जे ट्वेंटी फाइटर जेट शामिल है, जिसको ना तो राफेल पकड़ सकता है और ना ही इसका मुकाबला कर सकता है, क्योंकि राफेल की मैक्सिमम स्पीड 1.8 मैक है, जबकि जे ट्वेंटी आराम से 2.2 मैक की स्पीड अटेंड कर सकता है। लेकिन SU-30 के साथ ऐसी कोई भी समस्या नहीं आएगी, क्योंकि जे ट्वेंटी के अंदर जो इंजन लगा हुआ है वो russia का ही इंजन है और इसी सेम इंजन का यूज russia के SU-30 में भी होता है। इसलिए भारत को अगर बेहतरीन फाइटर जेट ही चाहिए तो SU-30 के अलावा भारत के लिए बेस्ट ऑप्शन और क्या हो सकता है। इतना नहीं, russia की माने तो भारत ने जो पिछली बार france से 36 राफेल खरीदे थे, वो डील भी एक डिजास्टर डील थी, क्योंकि वो डील लगभग उनसठ हजार करोड़ रुपए की थी, यानी कि भारत को एक राफेल लगभग 1646 करोड़ रुपए का पड़ा था और इतने में चाइना आराम से दो जे ट्वेंटी फाइटर जेट बना लेता है, जो कि फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट है। इसलिए इतने पैसे खर्च करके भी टेक्निकल सुपीरियॉरिटी तो फिर भी चाइना के पास ही है। फिर इतने पैसे दोबारा से खर्च करके भारत वही गलती क्यों दोहरा रहा है? अगर भारत हमारा SU-30 लेता है तो हम भारत को राफेल से भी कम प्राइस में SU-30 दे देंगे और बल्क में SU-30 लेकर भारत अपनी स्क्वाड्रन तो पूरा कर ही सकता है। हालांकि russia का ऑफर सुनने में बेशक इंटरेस्टिंग लगे, लेकिन सवाल यही है, क्या सच में भारत के लिए राफेल खरीदना घाटे का सौदा है? तो इसका जवाब है नहीं, क्योंकि भारत कभी भी कोई भी फाइटर जेट लेने से पहले उसे ठोक बजाकर ही लेता है। और अगर SU-30 से राफेल की तुलना करें तो भारत ये बात अच्छे से जानता है कि राफेल की स्पीड SU-30 से बेशक कम है, लेकिन इसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी SU-30 से काफी ज्यादा है। दूसरी बात, राफेल 4.5 जनरेशन का फाइटर एयरक्राफ्ट है, जबकि SU-30 केवल फोर्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट है। राफेल बेशक स्टेल्थ फाइटर जेट ना हो, फिर भी राफेल में थोड़ी बहुत स्टेल्थ खूबियां तो है ही, लेकिन SU-30 में ऐसी कोई भी खूबियां मौजूद नहीं है। और ऊपर से राफेल का डिलीवरी टाइम काफी कम है, क्योंकि france को अगर हम आज ऑर्डर दे देते हैं तो अगले साल से ही हमें राफेल मिलना शुरू हो जाएंगे। लेकिन russia का केस उल्टा है, क्योंकि russia अभी ठीक से तो भारत की सबमरीन डिलीवर नहीं कर पा रहा, ना ही पुराने ऑर्डर्स को पूरा कर पा रहा है, फिर वो कैसे भारत को SU-30 लेने के लिए फोर्स कर सकता है? वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत को राफेल छोड़कर SU-30 लेना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट करके ज़रूर बताना। और जाने से पहले asv Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।